नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV में। मैं हूँ आपके साथ अमृता चौरसिया। शुरुआत हेडलाइन से। तेल की बढ़ी कीमतों पर सरकार ने दी बड़ी राहत। पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी एक दशमलव पाँच शून्य रुपए कम करने का ऐलान। तेल कंपनियाँ भी घटाएँगी एक रुपए। राज्यों से वैट घटाने की अपील के बाद उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों ने की और ढाई रुपए की कटौती। हवाई यात्रियों के लिए सरकार शुरू करेगी डिजिटल यात्रा सेवा। डिजी यात्रा प्रयास के तहत लागू की जाएगी नई सुविधा। फेशियल रिकॉग्निशन बायोमेट्रिक सुविधा के तहत चेहरा दिखाकर हवाई अड्डे में मिलेगा प्रवेश। आधार और अन्य दस्तावेजों के जरिए कराना होगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। भारत से पहली बार म्यांमार वापस भेजे गए सात रोहिंग्या 2012 से असम के सिलचर स्थित कछार केंद्रीय जेल में बंद थे अवैध प्रवासी। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के फैसले में हस्तक्षेप करने से किया इनकार। दो दिन की भारत यात्रा पर पहुँचे रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने की अगवानी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनके आवास पर जारी है मुलाकात। ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान समेत अहम मसलों पर चर्चा। दोनों नेताओं के बीच शिखर वार्ता कल। और पहले टेस्ट मैच में शतक लगाने वाले सबसे युवा भारतीय बने पृथ्वी शॉ। राजकोट में वेस्टइंडीज के खिलाफ बनाए 134 रन। पहले दिन चार विकेट के नुकसान पर तीन के स्कोर के साथ मजबूत स्थिति में टीम इंडिया। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन दो दिवसीय भारत यात्रा के तहत दिल्ली पहुँच गए हैं। अभी सात लोक कल्याण मार्ग स्थित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आवास पर दोनों नेताओं की और अनौपचारिक मुलाकात जारी है। व्लादिमीर पुतिन के सम्मान में रात्रि भोज का भी आयोजन किया गया है, जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच कई अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा होनी है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच शुक्रवार को शिखर वार्ता होगी। दोनों नेताओं के बीच इससे पहले 21 मई को रूस के सोची में अनौपचारिक मुलाकात और बातचीत हुई थी। शुक्रवार को होने वाली बैठक में वैश्विक मसलों पर विचार विमर्श किया जाएगा। शिखर वार्ता के दौरान भारत रूस के बीच कई समझौते होने के आसार हैं। इनमें सबसे अहम सौदा रूस के साथ एस फोर मिसाइल सिस्टम की खरीद से जुड़ा है। इसके अलावा लड़ाकू हेलीकॉप्टर कोमोव के मेक इन इंडिया के तहत भारत में निर्माण पर भी सहमति बन सकती है।
दोनों देशों का लक्ष्य सालाना आपसी व्यापार को 30 अरब डॉलर के पार ले जाना है, जो फ़िलहाल 10 अरब डॉलर है।
I think all three elements will be part of the discussions. I mean, India's relationship with the US, Russia's relationship with the US. From an Indian perspective, Russia's relationship with China, you know, will be very interesting. The Russians may want to give us their ideas on how India-China relations can improve. After all, we are partners in BRICS and recently uh, BRICS and SCO, and recently Prime Minister Modi went to Wuhan. So uh, a lot of things are happening in the world. Uh, there is a lot of churn. So I, they, they, they have a lot of things to talk about.
Bharat रूस के शीर्ष नेताओं के बीच बातचीत के अन्य मामलों में अंतरिक्ष में सहयोग, तेल और गैस के रूस से आयात की स्थितियाँ भी शामिल हैं। रूस में हाल ही के दिनों में तेल गैस के उत्खनन में तेज़ी आई है, जिससे भारत के लिए भी इसमें अवसर बने हैं। इसके अलावा रूस के साथ कृषि क्षेत्र में भी आपसी सहयोग बढ़ाने पर चर्चा होगी। ईरान पर अमेरिकी प्रतिबंध की स्थिति में संयुक्त रणनीति, हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की गतिविधियाँ, दक्षिण एशिया, खासकर पाकिस्तान की तरफ़ से सीमा पार आतंकवाद और अफ़गानिस्तान में शांति के लिए संयुक्त रणनीति जैसे अहम मसले भी शिखर वार्ता के एजेंडे में शामिल होंगे।
We can discuss with the Russian government, uh, work out an intergovernmental arrangement. Uh, we could possibly send thousands of Indian farmers to uh, work on Russian land, which is vacant. Nobody is there. Um, and it's very fertile land. And the produce of that could be either jointly exported to other parts of the world, or we could bring a lot of it into our country. It would contribute to our food security. But over and above that, you would be also providing employment and wherewithal for many farmers.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन शुक्रवार को संयुक्त रूप से इंडिया रशिया बिज़नेस समिट को भी संबोधित करेंगे और दोनों देशों के कारोबारी समुदाय की समस्याएँ सुनेंगे। इस दौरान वीज़ा मामलों में आने वाली मुश्किलों पर भी बात हो सकती है। छात्रों से मुलाकात के अलावा पुतिन की यात्रा के आखिर में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मिलने का कार्यक्रम भी है।
इस बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को अफगानिस्तान के मामले में भी अपने मतभेद दूर करने हैं। रूस चाहता है कि अफगानिस्तान में शांति बहाली के लिए तालिबान और पाकिस्तान की मदद ली जाए, जबकि भारत का कहना है कि इन दोनों की मदद से वहाँ समस्याएँ और बढ़ेंगी। अब देखना यह है कि भारत और रूस इस मामले में मतभेद के साथ आगे बढ़ते हैं या वे कोई ऐसा बीच का रास्ता निकालते हैं ताकि अफगानिस्तान में सर्वसम्मत तरीके से खुशहाली वापस लौट सके। Rajya Sabha Television के लिए कैमरा पर्सन मनोज के साथ दिल्ली से अखिलेश सुमन।
एवरेस्ट की चोटी फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बछेंद्री पाल के नेतृत्व में 40 सदस्यीय राफ्टिंग दल गंगा नदी की स्वच्छता के संदेश को जन जन तक पहुँचाने के लिए मिशन गंगे अभियान चलाएगा। अभियान के पहले इस दल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। दिग्गज पर्वतारोही बछेंद्री पाल और उनकी टीम 5 अक्टूबर को हरिद्वार से अपने मिशन गंगे अभियान की शुरुआत करेंगी। ये दल गंगा में रिवर राफ्टिंग करते हुए अपना अभियान शुरू करेगा और करीब 1500 किलोमीटर की यात्रा पूरी करने के बाद पटना में 30 अक्टूबर को इस अभियान को पूरा किया जाएगा। इस दौरान गंगा के किनारे बसे लोगों को नदी की सफ़ाई के बारे में जागरूक किया जाएगा। केंद्र सरकार ने आज पेट्रोल और डीजल की बढ़ी कीमतों पर बड़ी राहत दी है। इसमें पेट्रोल और डीजल की कीमत ढाई रुपए प्रति लीटर कम होगी। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने आज इसका ऐलान किया है। उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार ने पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी डेढ़ रुपए प्रति लीटर घटाने का फैसला किया है। इसके अलावा तेल कंपनियाँ भी एक रुपए प्रति लीटर कीमत कम करेंगी। उन्होंने बताया कि इससे टैक्स राजस्व पर दस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए का असर पड़ेगा। कटौती का फायदा आज आधी रात से मिलने लगेगा। वित्त मंत्री ने राज्यों से इतना ही वैट घटाने का अनुरोध किया है जिससे उपभोक्ताओं को पांच रुपए का फायदा हो सके। दिल्ली में आज एक लीटर पेट्रोल की कीमत चौरासी रुपए और डीजल की कीमत पचहत्तर रुपए पैंतालीस पैसे है।
इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस की की जो इस वक्त स्थिति है वो बिल्कुल अनसर्टन है। ईरान में क्या होगा ये एक अनसर्टनिटी के दौर में है। ओपेक क्या करेगा प्रोडक्शन इंक्रीज के लिए, वो अनसर्टनिटी के दौर में है। और इसलिए कंज्यूमर्स को भी पब्लिक डिस्कोर्स में इस बात के लिए जानकार रहना चाहिए कि ये जो इंटरनेशनल प्राइस बढ़ रहा है उसकी वजह से जो देश तेल खरीदते हैं उनको तकलीफ स्वाभाविक रूप से होती है। We will try and see how the currency impact can be contained, the series of steps which we have taken or which we may take further, so that once on either front there is some relief, that is currency or oil prices, that will be over and above this 5 rupee relief that we are proposing. Two and a half is within the control of the central government and of course the oil marketing companies, which will become applicable immediately. And I'm sure the states will also start, uh, uh, delivering immediately.
केंद्र के ऐलान के बाद उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड ने पेट्रोल और डीजल पर ढाई रुपए प्रति लीटर वैट घटाने का फैसला किया है। वहीं महाराष्ट्र ने पेट्रोल पर वैट में ढाई रुपए प्रति लीटर की कमी का ऐलान किया है।
और इधर एयरपोर्ट पर जल्द ही आपका चेहरा आपकी आईडी बन जाएगा। केंद्र सरकार डिजी यात्रा की शुरुआत करने जा रही है, जिसमें फेस स्कैनर सिस्टम रजिस्ट्रेशन के बाद हवाई यात्रा पेपरलेस बन जाएगी। नागर विमान मंत्रालय ने आज बताया कि अगले साल फरवरी में कुछ हवाई अड्डों पर यह व्यवस्था शुरू हो जाएगी। सबसे पहले इसे बंगलुरु और हैदराबाद एयरपोर्ट पर लागू किया जाएगा।
केंद्र सरकार एयरपोर्ट पर लंबी कतारों से निजात दिलाने के लिए डिजी यात्रा सेवा की शुरुआत करेगी। इससे समय के साथ खर्च में भी कमी आएगी। इसके तहत हवाई यात्रा करने वालों को जल्द ही एयरपोर्ट पर बायोमेट्रिक के जरिए प्रवेश मिल सकेगा। सरकार की ओर से शुरू की जा रही डिजी यात्रा पहल के तहत चेहरे की पहचान की जा सकेगी। नागर विमानन मंत्री सुरेश प्रभु ने कहा कि भविष्य को देखते हुए ये पहल की गई है। इससे शिकायतों में भी कमी होगी।
DigiYatra is a very forward-looking, futuristic initiative in which many times people keep complaining that there are so many boarding passes has to be stamped. So now we'll eliminate all that process, and only way people will be identified will be once they're those who are voluntarily offered to do that on the basis of their facial expressions and everything else, that is a biometric capturing.
चुनिंदा हवाई अड्डों पर जल्द ही डिजी यात्रा पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू होगी। इसमें यात्रियों के पास चेहरे की पहचान का विकल्प होगा। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण अगले साल तक इस सुविधा को कई और हवाई अड्डों पर शुरू करने की योजना बना रहा है।
To make it in a very lightweight regulation, very flexible and dynamic technology, and a phased implementation airport by airport. That's the technology problem, that is the real life problem that we've solved, which is, as I said, very unique in the world, and there's tremendous amount of interest in the design of this whole platform and the way it's been put together, including all of the privacy requirements that we should have under GDPR and privacy by design frameworks that are required now in the world.
चेहरा पहचानने की सुविधा डिजिटल और बायोमेट्रिक आधार पर होगी। इससे यात्रियों को हवाई अड्डों पर प्रवेश और अन्य जरूरतों को पूरा करने में आसानी होगी। हालाँकि पुराना सिस्टम भी चलता रहेगा। ये सुविधा यात्री अपनी मर्जी से ले सकेंगे। नवविक्रम सिंह, Rajya Sabha TV.
केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी आयुष्मान भारत योजना लोगों में काफी लोकप्रिय हो रही है। योजना के शुरू होने के 10 दिन के भीतर करीब तेईस हजार मरीजों ने इस योजना का फायदा उठाया। सरकार ने पहले 10 दिन में अड़तीस दशमलव एक करोड़ रुपए के प्राइवेट और सरकारी हॉस्पिटल के दावों को मंजूर किया है। दो अक्टूबर तक 45 करोड़ रुपए के तेईस हजार दो सौ निन्यानवे इंश्योरेंस क्लेम फाइल किए गए। इसमें से तेईस हजार दो सौ सतासी को मंजूरी दी गई। अभी तक बत्तीस हजार आठ सौ चौदह हॉस्पिटल ने इस स्कीम से जुड़ने के लिए अर्जी दी है।
इसमें से तेरह हजार आठ सौ पैंसठ योजना से लिंक हो चुके हैं। इस योजना के तहत गरीब परिवारों को पाँच लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस दिया जा रहा है। इसका फायदा देश के दस करोड़ परिवारों को मिलेगा। इसमें उम्र की कोई सीमा नहीं है। साथ ही पैकेज रेट पर हॉस्पिटल को भुगतान होगा। और यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, आप देखते रहिए Rajya Sabha TV.
देखिए देश देशांतर मेरे साथ रात साढ़े आठ बजे सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
गोमतेश्वर कर्नाटक में श्रवण बेलगोला की पहाड़ी पर स्थित भगवान बाहुबली को समर्पित सत्तावन फीट ऊँची ये मूर्त है। कर्नाटक शिल्प कला का शाहकार, भारत के सात अजूबों में होता है इसका शुमार। इतनी बुलंद कि 30 किलोमीटर दूर से भी आप कर सकते हैं इसका दीदार। हर 12 साल में होता है बाहुबली का महामस्तकाभिषेक। भक्त करते हैं दूध, केसर और सोने के सिक्कों से इनका श्रृंगार।
मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनाव को शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराने के लिए सुरक्षा बलों के पच्चीस हजार जवानों को तैनात किया जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इस बारे में निर्देश जारी किए हैं। अर्धसैनिक बल और राज्य पुलिसकर्मी चुनाव व्यवस्था में लगाए गए जाने वाली अतिरिक्त 250 कंपनियों का हिस्सा होंगे। गृह मंत्रालय ने सुरक्षा बलों को 15 अक्टूबर तक उनके ड्यूटी स्थल पर पहुँचने के लिए कहा है। इनमें से सुरक्षा बलों की 50-50 कंपनियाँ मध्य प्रदेश और राजस्थान में भेजी जाएँगी, जबकि नक्सल प्रभावित छत्तीसगढ़ में 150 कंपनियाँ तैनात होंगी। राज्य पुलिस या केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल की एक कंपनी में करीब 100 जवान होते हैं। हालाँकि निर्वाचन आयोग ने इन तीनों राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान अभी तक नहीं किया है, लेकिन गृह मंत्रालय ने राज्य सरकारों से ये कहा है कि सुरक्षा बलों की इन इकाइयों को अक्टूबर महीने के पहले पखवाड़े तक जहाँ जरूरत हो वहाँ तैनात किया जाए, ताकि विधानसभा चुनाव के शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराने को सुनिश्चित किया जा सके। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने कहा है कि महिलाओं की भागीदारी के बिना कोई भी देश प्रगति नहीं कर सकता। हैदराबाद में यूनिवर्सिटी कॉलेज फॉर वुमेन के दीक्षांत समारोह में उन्होंने शिक्षा को सामाजिक बदलाव का हथियार बताया। उन्होंने कहा कि भारत जैसे देश में महिलाओं की सशक्तिकरण के लिए शिक्षा एक मजबूत आधार है। उपराष्ट्रपति ने लोकतंत्र की मजबूती के लिए महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी पर भी जोर दिया।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू गुरुवार को हैदराबाद में यूनिवर्सिटी कॉलेज फॉर वुमेन के दीक्षांत समारोह में शामिल हुए। अपने संबोधन में उपराष्ट्रपति ने कहा कि महिलाओं की अनदेखी कर कोई देश आगे नहीं बढ़ सकता है। उपराष्ट्रपति ने शिक्षा को सामाजिक बदलाव का प्रमुख हथियार बताया। उन्होंने कहा कि भारत जैसे देश में महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए शिक्षा एक मज़बूत आधार है।
Education is for empowerment. So please understand that you are not studying only to get degrees. If the country can make progress, how can any country can make progress if the woman lag behind? It is needless to say that education forms the foundation of empowering women, especially in a country like India. As had been mostly aptly said, educating a woman means educating the entire family.
उपराष्ट्रपति ने महिलाओं के साथ भेदभाव पर चिंता ज़ाहिर की। उन्होंने रूढ़िवादी सोच को बदलकर महिलाओं को हर क्षेत्र में जगह देने की ज़रूरत बताई। उपराष्ट्रपति ने लोकतंत्र की मजबूती के लिए महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी को ज़रूरी बताया।
In all fields. Today, the women of India are more confident than their counterparts in the world. They are leaders of many Fortune 500 companies. They are also excelling as entrepreneurs, scientists, sports persons, politicians, and even as combat pilots. They are also making the entire nation proud with their achievements.
उपराष्ट्रपति ने कहा कि ज्ञान के बावजूद भारतीय शिक्षण संस्थान विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में नवाचार के केंद्र नहीं बन पाए हैं। उन्होंने कहा कि इनोवेटर्स और शोध को बढ़ावा देने के लिए हमें शिक्षा प्रणाली में बदलाव की ज़रूरत है, जो युवाओं की रचनात्मकता, विचार और कौशल को आगे लाने में मदद करे। राजकमल राव, Rajya Sabha TV.
भारत ने आज सात रोहिंग्या लोगों को वापस म्यांमार भेज दिया है। पहली बार रोहिंग्या लोगों को वापस म्यांमार भेजा गया। सुप्रीम कोर्ट ने भी इन्हें वापस भेजने से रोकने वाली याचिका खारिज कर दी और इस मामले में दखल देने से इनकार कर दिया।
भारत से पहली बार गुरुवार को सात रोहिंग्या प्रवासियों को वापस म्यांमार भेजा गया। असम पुलिस ने बताया कि मणिपुर के मोरे सीमा पोस्ट पर इन्हें म्यांमार अधिकारियों को सौंपा गया। ये लोग असम में गैरकानूनी तरीके से रह रहे थे। इन्हें 2012 में गिरफ़्तार किया गया था और तब से सिलचर की कछार जेल में बंद थे।
कुल सात म्यांमार नेशनल को डिपोर्ट किया गया है, जिन्हें सन 2012 में सिलचर पीएस केस नंबर सात सौ छियासी के तहत गिरफ्तार किया गया था और इन पर फॉरेनर्स एक्ट की धारा 14 ए और सी लगाई गई थी।
इससे पहले गुरुवार को ही सुप्रीम कोर्ट ने इन सात रोहिंग्याओं को म्यांमार भेजने की अनुमति दी थी। कोर्ट ने कहा कि सक्षम अदालत ने सात रोहिंग्याओं को अवैध प्रवासी पाया और म्यांमार ने उन्हें अपने नागरिक के तौर पर स्वीकार कर लिया।
अदालत ने कहा कि वो इस फैसले में दखल नहीं देगा। केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि सात रोहिंग्या साल 2012 में भारत में अवैध रूप से दाखिल हुए और उन्हें विदेशी अधिनियम के तहत दोषी ठहराया गया था। केंद्र ने यह भी बताया कि म्यांमार ने सात रोहिंग्याओं के प्रत्यर्पण के लिए एक महीने के वीज़ा के साथ इनकी पहचान का सर्टिफिकेट भी जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट में बुधवार को याचिका दाखिल कर सात रोहिंग्याओं को म्यांमार भेजने से रोकने का अनुरोध किया गया था। पिछले साल केंद्र सरकार ने संसद को बताया था कि संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी यूएनएचसीआर में पंजीकृत चौदह हज़ार रोहिंग्या भारत में रह रहे हैं। हालाँकि एजेंसी के मुताबिक भारत में रह रहे रोहिंग्या लोगों की संख्या करीब चालीस हज़ार है। पिछले सप्ताह केंद्रीय गृह मंत्रालय ने राज्यों से रोहिंग्या लोगों के बायोमेट्रिक जानकारी को जमा करने को कहा था। ये जानकारी म्यांमार सरकार को सौंपी जाएगी। रविंद्र सिंह श्योराण के साथ bureau report, Rajya Sabha TV.
ICICI bank के सीईओ और एमडी चंदा कोचर ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने उनका इस्तीफा मंजूर कर लिया। चंदा कोचर की जगह आईसीआईसीआई बैंक के मौजूदा सीईओ सीओओ यानी कि मुख्य परिचालन अधिकारी संदीप बख्शी को नया सीईओ और एमडी नियुक्त किया गया है। उनकी कार्यकाल पाँच साल के लिए होगा। चंदा कोचर ने वीडियोकॉन कर्ज मामले में आंतरिक जाँच पूरी होने तक छुट्टी पर उन्हें भेज दिया गया था और उनकी जगह संदीप बख्शी को सीओओ नियुक्त किया गया था। दरअसल आईसीआईसीआई बैंक ने कर्जदारों से बैंक के हितों के टकराव और फायदा पहुँचाने के विसल ब्लोअर के आरोपों के बाद चंदा कोचर के खिलाफ स्वतंत्र जाँच का फैसला किया था। वीडियोकॉन ग्रुप को लोन देने के इस मामले में चंदा कोचर और उनके परिवार के सदस्यों की मिलीभगत का आरोप है। चंदा कोचर और आईसीआईसीआई बैंक से जुड़े मामले को सेबी के अलावा आरबीआई और कॉरपोरेट अफेयर्स मंत्रालय भी देख रहे हैं। शेयर बाजार में आज लगातार दूसरे दिन बड़ी गिरावट दर्ज की गई। सेंसेक्स 806 अंकों की गिरावट के साथ पैंतीस हजार एक सौ उनहत्तर अंकों पर बंद हुआ। पिछले तीन महीने में सेंसेक्स का ये सबसे निचला स्तर है। निफ्टी भी दो सौ उनसठ अंकों की गिरावट के साथ दस हजार पाँच सौ उनसठ अंकों पर बंद हुआ। डॉलर के मुकाबले रुपए में गिरावट और कच्चे तेल के दामों में बढ़ोतरी के चलते शेयर बाजार में ये गिरावट आई। गुरुवार को कारोबार सत्र के दौरान हेल्थ केयर, आईटी, ऑयल और गैस, बैंकिंग और ऑटो कंपनी के शेयरों में बड़ी गिरावट देखी गई। और अब खेल की खबर, वेस्टइंडीज के खिलाफ राजकोट में खेले जा रहे टेस्ट मैच के पहले दिन भारतीय टीम ने चार विकेट खोकर तीन सौ चौंसठ रन बना लिए। इसमें खास रहा 18 साल के बल्लेबाज पृथ्वी शॉ का डेब्यू टेस्ट शतक। उन्होंने पहले मैच में शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय खिलाड़ी बनने के साथ ही कई रिकॉर्ड अपने नाम किए। पहले दिन टीम इंडिया की ओर से चेतेश्वर पुजारा ने छियासी रन बनाए, तो वहीं कप्तान विराट कोहली बहत्तर रन पर खेल रहे हैं।
राजकोट में वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले दिन टीम इंडिया की बल्लेबाजी भारत के दो सौ तिरानवेवें टेस्ट क्रिकेटर बने पृथ्वी शॉ के नाम रही, जो डेब्यू टेस्ट में शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय खिलाड़ी बन गए। केएल राहुल के साथ ओपनिंग करने उतरे 18 साल के इस युवा बल्लेबाज ने ही मैच की पहली गेंद का सामना किया और अगली गेंद में ही तीन रन से खाता खोला। केएल राहुल के पहले ही ओवर में बिना खाता खोले आउट होने के बाद भी उन्होंने शानदार अंदाज में गेंदबाजों का सामना किया और चेतेश्वर पुजारा के साथ भारतीय पारी को आगे बढ़ाया। उन्होंने पहले सिर्फ छप्पन गेंदों में अर्धशतक और निन्यानवे गेंदों पर अपना शतक पूरा किया। पृथ्वी शॉ टी ब्रेक से ठीक पहले एक सौ चौंतीस रन बनाकर आउट हुए। उन्होंने एक सौ चौवन गेंदों पर 19 चौके जड़े। पृथ्वी शॉ ऐसे पहले भारतीय खिलाड़ी भी बन गए हैं जिन्होंने दिलीप ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी और इंटरनेशनल टेस्ट डेब्यू तीनों में शतक लगाया। मैच पर दूसरे छोर से चेतेश्वर पुजारा ने भी पृथ्वी शॉ का पूरा साथ दिया और दूसरे विकेट के लिए दोनों के बीच 206 रन की साझेदारी हुई। चेतेश्वर पुजारा 130 गेंदों पर 14 चौकों की मदद से छियासी रन बनाकर आउट हुए। वहीं अजिंक्य रहाणे ने 41 रन की पारी खेली। पहले दिन का मैच खत्म होने पर कप्तान विराट कोहली बहत्तर रन और ऋषभ पंत 17 रन बनाकर क्रीज पर हैं। टीम इंडिया ने पहले दिन चार विकेट पर तीन सौ चौंसठ रन बनाए। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और भारत ने बांग्लादेश के खिलाफ अंडर 19 एशिया कप का पहला सेमीफाइनल दो रन से जीत लिया है। ढाका में हुए इस मैच में भारत की ओर से एक सौ तिहत्तर रन के जीत के लक्ष्य का पीछा करते हुए बांग्लादेश की पूरी टीम सैंतालीसवें ओवर में 170 रन पर ऑल आउट हो गई। इससे पहले भारतीय टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए उनचास दशमलव तीन ओवर में एक सौ बहत्तर रन बनाए थे। दूसरा सेमीफाइनल श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच कल ढाका में ही खेला जाएगा। और हाल ही में भारी बारिश और बाढ़ की मार से उबर रहे केरल और 2015 में बाढ़ का मंजर देख चुके तमिलनाडु में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदल रहा है। इन राज्यों में अगले तीन से चार दिन तक भारी बारिश होने की आशंका है। मौसम विभाग ने तीन राज्यों के लिए अलर्ट जारी किया है। पुडुचेरी में भारी बारिश का अनुमान जताया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक दक्षिण पूर्व अरब सागर शुक्रवार को कम दबाव वाला क्षेत्र बना रहेगा, जो उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ सकता है, जिसके चलते आंध्र प्रदेश के तटीय इलाकों रायलसीमा और तमिलनाडु, पुडुचेरी में अगले 48 घंटों में भारी बारिश होने के आसार बन सकते हैं। आईएमडी के मौसम बुलेटिन के अनुसार यह हालात एक चक्रवाती तूफान में तब्दील हो सकते हैं, जिसमें तेज हवाएँ चलने का की आशंका है। तटीय जिलों में रहने वाले मछुआरों को समुद्र में नहीं जाने और समुद्र तट से दूर रहने की सलाह दी गई है। साथ ही पर्यटकों को विशेष रूप से मुन्नार समेत अन्य पहाड़ी क्षेत्रों में नहीं जाने को कहा गया है। केरल के इडुक्की, त्रिशूर और पालक्कड़ जिलों के लिए मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी किया है, जबकि अन्य जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। जिला प्रशासन को सतर्क रहने और बचाव के उचित उपाय करने के लिए निर्देश जारी किए गए हैं।
और फिलहाल इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही, लेकिन चलते चलते एक नजर डालिए देश भर के मौसम के हाल पर। दीजिए इजाजत, नमस्कार।